हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का bankers way पर। मेरा नाम है Vishal Parihar. हर दिन सुबह सात बजे करते हैं the Hindu editorial का डिस्कशन। ये डिस्कशन दोस्तों शुरुआत करते हैं हम आज भी। आज तारीख है 13 अगस्त और आर्टिकल आए हैं शानदार, एक एक करके बढ़िया बढ़िया डिस्कशन करने वाले हैं। चाइना ने कहां कहां अपना अड़बंगा लगाया हुआ है, है ना, वो भी देखेंगे। इंडिया क्या चाहता है, यूएस क्या चाहता है, वो भी देखेंगे। आर्टिकल में टाइटल देखकर आपको समझ आ ही रहा होगा। तो आइए दोस्तों एक एक करके स्टार्ट करेंगे, बट हमेशा की तरह एक बढ़िया पॉजिटिव मोटिवेशनल कोट लिखा हुआ है, आपकी जिंदगी में कुछ भी नहीं बदलेगा जब तक आप खुद को नहीं बदलेंगे। असल में बदलना है क्या? कई बार मैं, आप समझ लेना किन लोगों की बात हो रही है, है ना, आप ही में से वो लोग होंगे। कई बार क्या होगा कि आप ताकत लगाते हैं, आप मेहनत करते हैं, बट रिजल्ट नहीं आता। आप जब मॉक पेपर लगाते हैं, आप कहते हो कि यार मेरा स्कोर नहीं आ रहा है। आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो, सॉल्व हो नहीं पा रहे हैं। रीजन आप देख रहे हो यार आपके जिंदगी में सच में कुछ बदल नहीं रहा, तो आपको खुद को बदलना है। खुद को बदलने का मतलब आप टीचर से पूछिए, सर प्रॉब्लम कहां आ रही है, कमियां कहां आ रही है। टीचर्स की मदद से आप अपनी कमियों को पहचानिए। आप वो कैसे पूछ सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स पे लिखिए, आप क्लासेस में पढ़ते हैं, हैंड रेज के ऑप्शन का इस्तेमाल कीजिए, अपनी बात को टीचर तक पहुंचाने की कोशिश करिए, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस है, एकदम से बात नहीं पहुंच पाती। आप बिल्कुल बातों को पहुंचाने की कोशिश करिए, मुझ तक पहुंचाने की कोशिश करिए। मैं एक काम कहता हूं, आप कुछ भी, आपको किसी भी किसी भी तरीके की समस्या हो, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, क्योंकि मैं हर कमेंट इस वीडियो को तो जरूर जरूर डेली देखता हूं और उसके अकॉर्डिंगली मैं आपकी वीडियो बनाता हूं। तो आप जरूर देखिए क्या चेंजेस हो सकते हैं अप्रोचेस में, उन चेंजेस को अपनाइए, then फिर इंप्लीमेंट करिए। डेफिनेटली बदलेंगी चीजें और वो आपके काम आएंगी, है ना, डेफिनेटली ऐसा होगा। इसी पॉजिटिव स्पिरिट से दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। बिल्कुल भी डिमोरलाइज कभी मत होइएगा, है ना। आज ये दोस्तों क्या क्या आज के सेशन में है उसको पढ़ते हैं, आर्टिकल का डिस्कशन करते हैं। देखो आज अपना the Hindu बढ़िया चल रहा है, कोई इसमें एक भी पेज गायब नहीं है, कल गायब हो रखा था। पहला आर्टिकल दोस्तों ये नो होल्ड्स बार्ड। बेसिकली क्या है कि इंडिया और यूएस ने जो अभी टेररिस्ट की हम बात कर रहे थे उसको ग्लोबल टेररिस्ट कहा, लेकिन चाइना ने बीच में टेक्निकल होल्ड लगा दिया। तो अब भैया टेक्निकल होल्ड कब तक लगाता रहता है चाइना, पूरा डिस्कशन करेंगे कौन है ये व्यक्ति जिसको हम ग्लोबल टेररिस्ट कह रहे थे, डिटेल डिस्कशन करेंगे। अगला आर्टिकल दोस्तों है फ्री स्पीच की बात हो रही है। अब फ्री स्पीच होती क्या है, उसको लेकर कौन-कौन से नए केसेस आते हैं। फ्री स्पीच काफी ब्रॉड टॉपिक है और आप देखते होंगे हर कुछ दिनों बाद, हर कुछ दिनों बाद कोई ना कोई आपको एक केस देखने को मिलता होगा फ्री स्पीच से रिलेटेड। सेम एज केस आज हमारा यहां पर भी है, ठीक है।
है ना, समझ रहे? सेम एज केस हमारा यहाँ पर भी, इस पर भी डिस्कशन करने वाले हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये independence in the words of an American, एक अमेरिकन व्यक्ति के शब्दों में इंडिपेंडेंस, उसने सारी चीज रिकॉर्ड करी थी जब शपथ ली जा रही थी पहली बार, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, और एक एक करके दोस्तों सारी की सारी चीजें यहाँ पर हैं। तो अब सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस हम ईयर सेलिब्रेट करने वाले हैं, तो इसके लिए तो काफी सारी चीजें, जोश भी है लोगों के अंदर। अब आप लोगों ने देख लिया होगा हर घर में तिरंगा तो ऑलमोस्ट लग ही गया है, जिनके घर में रह गया है वो लोग भी बिल्कुल लगा लेंगे, और जगह जगह अच्छा एक माहौल है। तो ये डिस्कशन में ये मतलब नया पॉइंट नहीं है, पुरानी बातें हैं, उनके बारे में बात हो रही है। यह आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताया गया है कि जो इंडिया की पॉपुलेशन है, ये हालाँकि रिपोर्ट आप पहले पढ़ चुके होंगे, 2023 में चाइना से भी आगे निकल जाएगी इंडिया की जो जनसंख्या है। अब हो जाएगी ऐसा तो इंडिया को इन्वेस्ट करना चाहिए अपना ह्यूमन कैपिटल पर, है ना। इंडिया को कैसे कैसे कहां कहां क्या क्या काम करना चाहिए, ये डिस्कशन में कैसी पॉलिसी अपनानी चाहिए, तो डिस्कशन में अच्छा आर्टिकल हम दोस्तों यहां पर पढ़ेंगे, है ना। ओके, नेक्स्ट पेज पर आते हैं दोस्तों। आज सैटरडे है, एवरी सैटरडे आर्टिकल आता है, ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट को बताता है। ये ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट को बता रहा है, three murderers in a communal cauldron. तीन मर्डर्स थे, मतलब हुए थे, मर्डरर्स नहीं, तीन मर्डर हुए थे। बीजेपी के ही वो लोग हैं, बीजेपी की सरकार है, उसके बावजूद भी बोला गया कर्नाटका में कैसे आप सेफ नहीं कर पा रहे। आर्टिकल है, पूरा डिटेल डिस्कशन है, तो ये तो आप होमवर्क में पढ़ोगे, स्टोरी है पूरी की पूरी, आराम से पढ़ोगे, आराम से समझ में आता रहेगा। एक प्रकार की स्टोरी बहुत सिंपल है। ऑन जुलाई 27 क्या हुआ, as his car drove into Nataru, जब उनकी कार नटारू में पहुँची, remote hamlet in Dakshina Kannada district, ये एक दूर दराज का एरिया है ऑफ कर्नाटका का। नलीन कुमार कटील जो कि रूलिंग भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के स्टेट चीफ हैं, ऐसे करके दोस्तों यहाँ पर पूरा आर्टिकल है, ठीक है। चलो पढ़ेंगे, रीडिंग करेंगे, हम लोग काम करते हैं, इनकी वोकैब नोट करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। मैं आपको एक बात बता दूँ दोस्तों, आज है तारीख 13 अगस्त, कल है 14 अगस्त, परसों है 15 अगस्त। 15 अगस्त का सेलिब्रेशन भी है, साथ में दुनिया भर की बहुत सारी क्लासेस भी हैं। आप लोगों के लिए क्या क्लासेस हैं जो बैंक की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनके बारे में बता देता हूं। 15 अगस्त से डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा हुआ है, 15 अगस्त से लगातार पूरे महीने अगले 15 दिन तक लगातार आपकी स्पेशल क्लास है, मतलब 15 अगस्त से लेकर पूरा हफ्ता फ्राइडे तक 5 क्लास और नेक्स्ट हफ्ते में फिर फ्राइडे तक 5 क्लास, 10 क्लासेस हैं जो स्पेशल क्लास है। ये स्पेशल क्लास टारगेट किया है ibps po और क्लर्क के एग्जाम को, और इस ibps po और क्लर्क के एग्जाम में हम कर रहे होंगे मॉक पेपर का डिस्कशन। तो आप सभी लोग दोस्तों आइएगा मॉक पेपर के डिस्कशन के लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा हुआ है, सारी क्लासेस को जाकर एनरोल कर लेना, ठीक है। कितने लोगों ने एनरोल कर लिया है मुझे बताइए। सारी क्लासेस को जाके आपको एनरोल करना है। तीन बजकर तीस मिनट ये है दोस्तों आपका बेसिकली टाइम, इस टाइम पर ध्यान रखना, साढ़े तीन बजे क्लास होगी डेली, ठीक है। सभी लोग समझ गए, साढ़े तीन बजे क्लास होगी डेली, इस क्लास का दोस्तों आप लोग ध्यान रखना है।
चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक करके शब्द लिखेंगे। पहला वर्ड है डस्टार्डली। डस्टार्डली आपका डस्टार्ड एडजेक्टिव है, एलवाई लगा बन गया एडवर्ब, जिसका मतलब है विकेड और क्रूअल। कोई व्यक्ति जो काफी धूर्त है, क्रूअल है, वो डस्टार्डली तरीके तरीका होता है आपका, वो कहलाता है। अगला वर्ड है ट्रांसग्रेशन। ट्रांसग्रेशन में देखो वर्ड के लास्ट में आईओएन है, नाउन की तरह इस्तेमाल होगा, ये भी नाउन है, which means an act that goes against a law, rule, code of conduct, या फिर कोई भी ऐसा काम है जो कि नियम के बिल्कुल विपरीत किया जा रहा है, ऑफेंस हो गया, वो अपराध हो गया, उसी को हमने कहा वो ट्रांसग्रेशन हुआ है, उसी को हमने कहा वो ट्रांसग्रेशन हुआ है, नाउन की तरह इस्तेमाल हुआ है। अगला वर्ड है दोस्तों ब्रूजिंग। ब्रूजिंग का मतलब है of a competitive situation conducted in an aggressive way और लाइकली टू बी स्ट्रेसफुल, जो कि एक अग्रेसिव तरीके से किया जाए, स्ट्रेसफुल तरीके से किया जाए, मतलब स्ट्रेसफुल तरीके से हो रही है तो वही चीज आपकी ब्रूजिंग, क्योंकि वो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है। अगला वर्ड है दोस्तों अनक्वांटिफाइबल। वर्ड क्लास में बीएलई एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होगा। हमने लिखा इम्पॉसिबल टू एक्सप्रेस और measure in terms of quantity. कोई भी चीज क्वांटिटी के टर्म्स में एक्सप्रेस कर पाना इंपॉसिबल है, उसे हम कहते हैं अनक्वांटिफाइबल। उसे हम क्या कहते हैं? अनक्वांटिफाइबल। अगला शब्द दोस्तों एवर्ट। एवर्ट आपका वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है टर्न अवे वंस आईज या फिर थॉट्स। वे एक व्यक्ति जो अपने विचारों को बदल लेता हो, या फिर प्रिवेंट और ward off an undesirable occurrence, एक ऐसी कोई घटना जो आप नहीं चाहते वो हो, उसको टाल देना एवर्ट कहलाता है, वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है, ध्यान रखेंगे। अगला शब्द दोस्तों प्रेसिपिटस। वर्ड के लास्ट में OUS होता है, एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होगा। प्रेसिपिटस का मतलब है डेंजरसली हाई और स्टीप, अगर साइज की बात करें तो, या फिर कोई ऐसा काम किया जाए डन सडनली या विदाउट केयरफुल कंसिडरेशन, ज्यादा ध्यान ना रखते हुए कोई काम करना बहुत तेजी से बिना ध्यान दिए हुए, उसे हम कहते हैं दैट इज प्रेसिपिटस, एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है। अगला शब्द दोस्तों वायबल। वर्ड क्लास में बीएलई है, एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, which means capable of working successfully या फिर फीजिबल होना। आप किसी काम को सक्सेसफुली कर पा रहे हैं या फिर कोई काम फीजिबल हो पा रहा है, उसी को हम कहते हैं वो क्या है, वायबल है। अगला शब्द है दोस्तों रेकन। रेकन आपका वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है एस्टैब्लिश बाय कैलकुलेशन, कैलकुलेट करना, कैलकुलेट करके कोई काम करना, करना गणना करना, ये आपका रेकन कहलाता है। अगला शब्द दोस्तों लेजेसफेयर। लेजेसफेयर नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, which means the policy of leaving things to take their own course without interfering. ऐसा कोई पॉलिसी बनाना कि वो जैसा हो रहा है उसको वैसे ही होने दिया जाए, उसमें कोई हस्तक्षेप ना हो, ऐसे किसी प्रकार की पॉलिसी को हम लेजिसफेयर कहते हैं। पूरा टर्म आपका नाउन की तरह इस्तेमाल होता है।
दोस्तों स्लाइड नंबर टू, ये रही स्लाइड नंबर टू। शब्द है आपके सामने quell, Q U E L L, quell आपका वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। क्वेल का मतलब है जैसे कहीं कोई झगड़ा चल रहा है, कोई दिक्कत है, तो उसको दबा देना, सप्रेस अ फीलिंग या फिर put an end to a rebellion या फिर other disorder, typically by the use of force. आप फोर्स का इस्तेमाल करके कुछ ऐसा करते हैं, उसे हम कहते हैं क्वेल, यानी कि शांत रखना। अगला शब्द दोस्तों इंटरालिया, ये आपका एडवर्ब की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है अमंग अदर थिंग्स, बाकी सारी चीजों के बीच में अगर कोई चीज है तो उसे हम बोलते हैं इंटरालिया, एडवर्ब की तरह इस्तेमाल होता है, इसको ध्यान रखेंगे। अगला शब्द दोस्तों बेलिकोसिटी, वर्ड के लास्ट में इटी करके दिया है, नाउन की तरह इस्तेमाल होगा, जिसका मतलब है a natural disposition to fight. किसी भी किसी भी व्यक्ति से लड़ रहे हैं अगर हम, और हमारी इंटेंसिटी है, ऐसा लड़ने की इच्छा रहती है, इसी इच्छा को हम कहते हैं बेलिकोसिटी, नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, याद रखेंगे। अगला शब्द दोस्तों बी लिटलिंग, बी लिटलिंग आपका एडजेक्टिव बन जाता है। बी लिटिल आपकी वर्ब है और उसमें आईएनजी लगा बन गया, प्रेजेंट पार्टिसिपल एडजेक्टिव बन गया बी लिटलिंग, जिसका मतलब है dismissive of importance of a person और अ थिंग। किसी भी पर्सन या चीज की इंपॉर्टेंस को डिसमिस कर देना, मतलब उसको कम कर देना, बी लिटलिंग कहलाता है, एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, ध्यान रखेंगे। अगला शब्द है दोस्तों लैप्स। लैप्स आपका दोस्तों होता है कोई कमियां, हमने कहा ए ब्रीफ और temporary failure of concentration, concentration, memory या जजमेंट। आप कमियों की बात करते हैं, चाहे आप ब्रीफ फेलियर हो गया, थोड़ा बहुत फेलियर, या टेम्पररी फेलियर हो गया, चाहे कंसंट्रेशन हो, मेमोरी, जजमेंट, इन सब की कमियों को ही हम कहते हैं लैप्स, नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। अगला शब्द एक कन्विक्शन, वर्ड के लास्ट में आईओएन है, नाउन की तरह इस्तेमाल होगा। कन्विक्शन का मतलब है द एक्ट ऑफ प्रूविंग और फाइंडिंग गिल्टी। आप किसी को गिल्टी फाइंड कर रहे हैं, उसे हम कहते हैं कन्विक्शन, यानी कि कोई व्यक्ति ने अपराध किया और अब वो प्रूव हो गया तो वो आपका कहलाता है कन्विक्शन। अगला शब्द दोस्तों इवेड, वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। इवेड का मतलब है किसी भी चीज से बच जाना, कोई आपने कुछ चाल खेली और आप उससे बच गए, उसे हम कहते हैं इवेड। याद रखने के लिए दोस्तों याद रखेंगे टैक्स इवेजन। टैक्स इवेजन का मतलब क्या होता है? टैक्स से बचना, टैक्स की चोरी करना, ऐसी इवेड याद रखेंगे। हमने कहा एस्केप और अवॉइड समवन और समथिंग स्पेशली बाय ट्रिकरी, बचना, ऐसे करके इवेड याद रहेगा, आप लोग भूलना नहीं, ठीक है। अगला शब्द दोस्तों इंसिपिएंट, ये आपका एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है बिगिनिंग टू हैपन और बिगिनिंग टू डेवलप। कोई चीज जो हो रही हो, प्रारंभ हो चुकी हो, शुरुआत हो चुकी है, उसी को हम कहते हैं इंसिपिएंट।
अगला शब्द दोस्तों क्लिंच, ये आपका नाउन की तरह इस्तेमाल हुआ, विच मींस ए स्ट्रगल और स्कफल एट क्लोज क्वार्टर्स, कंफर्म या फिर सेटल करना एक कॉन्ट्रैक्ट या फिर बार्गेन। तो इसी को हम कहते हैं कोई बार्गेनिंग चल रही है, कोई सेटलमेंट करना है, उसे कंफर्म करना है, बहुत क्लोज मार्जिन रह रखा है, उसी को हम कहते हैं क्लिंच, नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, ध्यान रखेंगे। अगला शब्द है एंडोर्समेंट, वर्ड क्लास में एम ई एन टी है, नाउन की तरह इस्तेमाल होगा। एंडोर्समेंट का मतलब होता है सपोर्ट करना, the action of endorsing someone और समथिंग, या सपोर्ट करना, बैकिंग करना, ये आपका याद रखिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड स्लाइड पर थोड़े से शब्द और हैं, उनको और नोट करेंगे, ठीक है। सर कल एग्जाम है, wish you all the best जितने लोगों का कल एग्जाम है, ठीक है, आरआरबी वाले सभी स्टूडेंट्स का कल एग्जाम है और I wish you all the best दोस्तों। मैथ्स और रीजनिंग है, जम के अच्छे से बढ़िया से जो आपने पढ़ाई करी है उस पर विश्वास रखकर उसके बाद आराम से करिएगा, कोई वहाँ जाकर घबराना नहीं है कि हमसे हो नहीं रहा है या फिर बहुत ज्यादा प्रेशर लेना नहीं है। जितने क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस को 100% एक्यूरेसी के साथ ही करके आना, यही एक मूल मंत्र होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अपने आप को जॉब दिलाने के लिए। तो मैं आप सभी को कहूँगा एक ही चीज है, जब जब आप जाते हैं एग्जाम देने बस एक ही चीज ध्यान रखते हैं कि कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको पूरी ताकत लगानी है और वो ताकत प्रेशर में आकर नहीं, पहले खुद पर विश्वास रखकर, क्योंकि आपने पढ़ाई करी है, आपने पढ़ाई करी है तो सच में वो आपके काम आएगा, ऐसा नहीं है कि वेस्ट हो जाएगा। बट हम पढ़ाई करते हैं और वहाँ अगर हमने प्रेशर ले लिया तो खराब है, प्रेशर नहीं लेना है क्योंकि प्रेशर लेने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ खराब हो सकता है। तो आपने पढ़ाई करिए, खुद पर विश्वास रखिए और जो क्वेश्चन है पूरे फुल कॉन्फिडेंस के साथ करके आइए। जहाँ लगता है कि डाउट हो रहा है उसको मत पकड़िए, मत उसको टिक करिए, बट जो आप कर रहे हैं थोड़ा फोकस करके करिए ताकि आप 100% श्योर हो कि आइए तो इसका करेक्ट यही होगा, इसका करेक्ट यही होगा। तो मैथ और रीजनिंग दो ही सब्जेक्ट है, तो बढ़िया जम के आप ताकत लगाओ, है ना। I wish you all the best, बढ़िया होगा एग्जाम, भरोसा रखिए खुद पर, ठीक है। आ जाइए अगला शब्द स्टार्ट करते हैं, एट लॉगरहेड्स। एट लॉगरहेड्स का मतलब होता है इन वायलेंट डिस्प्यूट या फिर डिसएग्रीमेंट। किसी वायलेंट डिस्प्यूट या डिसएग्रीमेंट की बात होती है उसे हम कहते हैं एट लॉगरहेड्स। अगला शब्द है दोस्तों स्टायर, नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है स्लाइट फिजिकल मूवमेंट या फिर कोमोशन, कोई हलचल होना, वो आपका स्टायर कहलाता है। अगला शब्द दोस्तों मेमोरेंडम, ये आपका नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है a written message in business और डिप्लोमेसी। एक लिखकर आपने कुछ बता दिया। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में भी क्या होता है, दो देश होते हैं, दो देश ने लिखकर बता दी कि भैया हम ये काम करेंगे फ्यूचर में, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ये दोनों देशों की मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हो गई। तो मेमोरेंडम वही नोट को ही कहा जाता है, a note recording something for use for future use, ऐसे करके हमने लिखा ज्ञापन।
अगला शब्द है दोस्तों डिलीजेंट, वर्ड क्लास में ईएनटी होता है तो एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होगा। डिलीजेंट का मतलब है हैविंग और शोइंग केयर या फिर कॉन्शियसनेस इन वंस वर्क या फिर ड्यूटीज। जब किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा मेहनत करता है, मेहनती होता है, उसी व्यक्ति को हम कहते हैं वो व्यक्ति डिलीजेंट है, एडजेक्टिव की तरह बनता है, याद रखेंगे। अगला शब्द दोस्तों स्क्रूपलसली, वर्ड के लास्ट में स्क्रूपलस है, एडजेक्टिव बना, एडजेक्टिव में एलवाई लग गया, बन गया एडवर्ब। तो ऐसे याद रखेंगे, मतलब जब कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा केयरफुल तरीके से कोई काम करे उसे हम कहते हैं वो स्क्रूपलस तरीके से काम करता है, स्क्रूपलसली। हमने लिखा in a very careful and thorough way with great effort to avoid doing thing wrong. कोशिश ये करनी है कि पूरी ताकत लगाने की चीजें की क्या है, खराब ना हो। अगला शब्द और आखिरी है दैट इज अकोमोडेट। वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। दो मतलब होते हैं अकोमोडेट के, पहला है किसी को रहने का स्थान देना, वो अकोमोडेट होता है। दूसरा मतलब है fit in with the wishes और नीड्स ऑफ, या फिर हेल्प या असिस्ट करना, किसी की जरूरतों के हिसाब से कुछ चीजें हो जाना या फिर किसी को असिस्ट करना अकोमोडेट कहलाता है। अब स्क्रीनशॉट लीजिए दोस्तों, ये अब आपकी थर्ड स्लाइड है, ठीक है, सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए अब दोस्तों हम बढ़ेंगे रीडिंग में। मैं आपको एक चीज हमेशा से बताता हूं, जब जब आपको रीडिंग करनी है तो एक ही चीज ध्यान रखनी है कि जो हमने वोकैबुलरी पढ़ी उसका इस्तेमाल, दूसरा हमें ग्रामर का कोई ऐसा बहुत बड़ा दिमाग में लोड लेना नहीं है, ठीक है। तो आओ चलो स्टार्ट करते हैं। जितना लोग देख रहे हैं सेशन बढ़िया लग रहा है मेरे को एक बार लाइक बटन में प्रेस करके बता दें, जी सर बढ़िया लग रहा है मुझे, सबसे चाहिए लाइक बटन में प्रेस, है ना। बाकी कल संडे है, परसों से हम लोग अपने स्टूडियो पर होंगे और वहां से बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हैं, क्योंकि बैठ के पढ़ाने में मेरे को ही कम मजा आता है, है? <laughs> कोई बात नहीं, लेकिन इसका मतलब नहीं थम्स अप नहीं दोगे, थम्स अप दे देना सभी लोग, और एक बार सेशन को शेयर भी कर देना सब लोग, ठीक है। सेशन शेयर जरूर किया करो अपने दोस्तों के साथ, जितने भी लोग पढ़ रहे हैं आपके साथ, सबके साथ करिए। नो होल्ड्स बार्ड, कोई भी होल्ड अगर लगता है तो वो कोई भी होल्ड रोकेगा नहीं। क्या नहीं रोकेगा मैं आपको बताता हूं। इंडिया मस्ट, चलो इनके पहले मैं आपको कुछ और बताता हूं। आपको मालूम है दोस्तों, एक व्यक्ति था जो कि एक टेररिस्ट था, मसूद अजहर था। क्या है ये मसूद अजहर, याद है ना आपको मसूद अजहर? मसूद अजहर ने इंडिया में कई सारे हमले कराए थे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने किसी भी तरीके से करके मसूद अजहर को पकड़ लिया था, पकड़ लिया और इसको गिरफ्तार कर लिया था। पकड़ लिया, गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, नाइंटीज की बात है, उस वक्त कई सारे एरोप्लेन ना हाईजेक होने लगे थे कि कभी कोई, कभी कोई, कभी कोई, और वो पाकिस्तान से ही काफी सारे टेररिस्ट होते थे जो हाईजेक कर लेते, कर लेते थे और उसके बाद अपने जो उनके जो बाकी टेररिस्ट थे उनसे छुड़ाने की मांग करते थे। तो ऐसा ही एक केस और हुआ था मसूद अजहर का। अब मसूद अजहर को जब गिरफ्तार किया गया था तो जो इसका भाई है, जिसकी हमने बात करी असगर की, जिसकी ये शक्ल ये है, है ना, रऊफ असगर, ये व्यक्ति, तो इस व्यक्ति ने क्या किया, ये इसका भाई है मसूद अजहर का, ठीक है। तो इसने क्या किया, ये एक एयरलाइन थी, इंडियन एयरलाइन थी, फ्लाइट आईसी 814, इसने क्या किया, इसको हाईजैक कर लिया था। इसमें 200 लोग बैठे हुए थे जो कि सिविलियन थे, उनको हाईजैक कर लिया, हाईजैक करके ले गया पाकिस्तान। अब जब ऐसा कर लिया था तो फिर वहां से इन्होंने डिमांड करी कि भैया छोड़ दो वरना भाई सिविलियन है, उनको ये नुकसान पहुंचा देंगे, उनमें से किसी को मार देंगे। तो ऐसी कंडीशन में फिर मजबूरी में मसूद अजहर को छोड़ना पड़ा। चलो ठीक है, उसे छोड़ दिया। उसके बाद से लेकर अब तक भी चाहे मसूद अजहर हो चाहे इसका भाई हो, दोनों लोगों ने कई बार अटैक करवाए जिसमें ये लोग शामिल रहे हैं। चाहे देखो दोस्तों मुंबई का हुआ हमला हो या कोई और भी जो अपने देश में हमले हो जाते हैं, पार्लियामेंट से लेकर कहीं भी हमले हुए हो, हर जगह हर एक टेररिस्ट जो है शामिल होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो एक ही है। क्यों? इसी वजह से बात बोली गई कि एक काम करो, मसूद अजहर के लिए पहले बोला गया था ये एक इंटरनेशनल ग्लोबल टेररिस्ट की लिस्ट में इसको रखना चाहिए। चाइना भी तब भी बीच में आता था कि नहीं ऐसी बात नहीं, अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल करके। सेम एज दोबारा हुआ यहाँ पर, चाइना ने फिर से कह दिया, टेक्निकल होल्ड लगा दिया कि नहीं ये जो व्यक्ति है इस ये आपका रऊफ असगर जो है, रऊफ असगर जो है ये ग्लोबल टेररिस्ट नहीं है, ये चाइना ने कह दिया। बल्कि यूएस और इंडिया कह रहे थे कि ये एक ग्लोबल टेररिस्ट की लिस्ट में होना चाहिए। अब जरा अब हम इसे पढ़ते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा, तो आपको बड़ा गुस्सा भी आएगा, तो एक एक करके सब लोग हम समझते हैं, है ना। India must continue to try to designate, India को लेकिन लगातार लगे रहना चाहिए डेजिग्नेट करने में टेररिस्ट को, जितने भी टेररिस्ट हैं, and not lose faith in the process, और प्रोसेस में बिल्कुल भी भरोसा नहीं खोना चाहिए। By choosing to place a technical hold, technical hold लगा दिया on the joint India US के जो प्रपोजल, उस प्रपोजल पे, प्रपोजल क्या था, टू डेजिग्नेट जैश ए मोहम्मद डेप्यूटी, ये जैश ए मोहम्मद ऑर्गेनाइजेशन है, उसका डेप्यूटी चीफ है रऊफ असगर, इसको ग्लोबल टेररिस्ट कहने से जो है रोक लगा दिया on the United Nations Security Council UNSC 1267 committee listing में। किसने किया ये? चाइना ने किया है। China has swung another blow, China ने एक और मतलब ब्लो लगा दिया, एक धक्का दिया है to its ties with India, कि इंडिया के साथ जो टाइज हैं, जो रिलेशन, उसे और खराब कर दिया उसने चाइना ने। अब अगर यहां पर ये चाइना कह देता तो ये थोड़ा सपोर्ट वाली बात, लेकिन चाइना कभी कहेगा ही नहीं। चाइना की हरकतें एकदम उल्टी ही तो रहती है, पाकिस्तान को सपोर्ट करना, टेररिज्म, इन सबको आगे बढ़ावा देना, तो वही हमें देखने को फिर मिला। So which are already at a fragile point, India और चाइना के रिलेशन तो वैसे ही फ्रेजाइल पॉइंट पर है, यानी कि बहुत नाजुक हालात में है। Despite 16 rounds of military commander talk talks at the line of actual control, LAC को लेकर 16 बार मीटिंग हो चुकी है। India and China have failed to resolve the stand off, लेकिन दोनों के बीच में जो झगड़ा है, ये झगड़े को वो रिजॉल्व करने में फेल रहे हैं। That began with PLA amassing troops and transgression along the LAC in April 2020।
तब से लेकर अब तक, जब से ट्रांसग्रेशन हुआ है तब से लेकर अब तक ये एक भी नहीं सक्सेसफुल नहीं हो पाया। The two sites spared in the maritime are spare this week. और इस वीक क्या हुआ है, चाइना ने एक और काम किया, दूसरी तरफ भी स्टार्ट कर दिया, यानी कि जो हम्बनतोता पोर्ट है श्रीलंका का, वहां पर चाइना ने अपना वो जो खुफिया वाला जो सबमरीन थी वो पहुंचा दी थी। अब देखो क्या है, after India made its concern, India ने कंसर्न दिखाया over the propose docking of a Chinese satellite tracking ship. ये शिप थी Chinese satellite tracking ship at Sri Lanka Hambantota port, clear to Sri Lankan government. लेकिन श्रीलंकन गवर्नमेंट ने इंडिया की मानी नहीं, उसने कहा नहीं हम तो चाइना की मानेंगे, पैसा ले रखा है इतना सारा, तो ये वाली दिक्कत है। बल्कि इंडिया ने ये कहा था कि अगर वो पोर्ट में रहेगा, अगर वो चाइना को दिखा देता हूं, अगर आपको समझ में आए, यहां से मैं गूगल अर्थ अपने पास है दिखाता हूं तो आपको समझ में आएगा कि होता क्या है कि चाइना जब अपनी शिप को लेकर वहां पर पहुंच जाएगा तो एक हफ्ते के आसपास अगर शिप को लेकर रखता है तो वो सारी उन चीजों को चेक कर पाएगा कि इंडिया का मैरीटाइम में कहां कहां कौन कौन सी शिप है, वो शिप जो कि सैटेलाइट से कनेक्शन बना के चलती हैं वो कहां कहां है। हमारे बहुत सारे इंटरनल सिक्योरिटी फोर्सेस जो है या इंटरनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बन सकता है वो चाइना, ये सब कुछ दोस्तों हो सकता है। ठीक है, अब जैसे हम लेकर आते हैं यहाँ पर, हमने कहा हम्बनतोता आएगा क्या, आ गया हम्बनतोता श्रीलंका। ठीक है, देखो बस ये रहा, आप समझ में आ गया आपको। देखो यहां लगा था हम्बनतोता यहां पर है, तो ये क्या करता है चाइना, ये यहीं पे ले आता है शिप, ले ही आया यहाँ पर शिप, और रुकी हुई है रुकी हुई है, तो यहां से क्या होगा, इसकी सैटेलाइट से मॉनिटरिंग होती है, तो ये सब चेक कर सकता है इंडिया के यहां से लेकर यहां तक, इंडिया के यहां से लेकर यहां तक कौन कौन सी सिक्योरिटी कैसी कैसी है। उसके बाद ये तमिलनाडु में कौन कौन से कहां कहां क्या है, श्रीहरिकोटा में हम लोग जो भी इसरो का सब पूरा परीक्षण वगैरह करते थे वो क्या क्या कैसे कैसे, काफी हद तक ये इंफॉर्मेशन जो है लेकर जा सकता था। अब ये जो जो शिप इसके चाइना के पास है उसके बारे में ज्यादा नहीं पता है किसी को, क्योंकि वो इंडिया के पास भी नहीं है वैसी शिप, है ना। तो हो सकता है और भी बहुत से सीक्रेटिव चीजें हो जो वो यहां से ले जा सकता हो। ये कंसर्न दिखाया था इंडिया ने, कहा था श्रीलंका से कि यार ऐसा मत करो, तुम उसको मना करो, लेकिन ये श्रीलंका मना नहीं कर पाए। इन्होंने कहा नहीं चाइना भाई, चाइना भाई, पैसे लिए उससे बहुत सारे। और बल्कि अभी जब इतनी ज्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही थी तब हेल्प किसने करी थी, इंडिया ने हेल्प करी थी। पैसे किसने दिए थे, इंडिया ने। खाने के लिए जो चावल जा रहे थे और जो खाने के लिए बा, बाकी सब चीजें आ रही थी कहां से आ रही थी, इंडिया। श्रीलंका लेकिन भूल जाता है, बड़ी गुस्सा आती होगी आपको ये, लेकिन ये अभी, अभी फिलहाल के लिए हो रहा है।
समझ रहे हो आप मेरी बात? बोलो जी ऐसा समझ गए। And while bilateral trade has recovered, India का बायलैटरल ट्रेड तो रिकवर हो चुका है फ्रॉम द कोविड 19 डाउनटर्न के बाद, इंडिया और चाइना में ट्रेड तो चल रहा है। Chinese technology measures in India are being raided, लेकिन चाइनीज टेक्नोलॉजी जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उनके ऊपर रेड पड़ रही है ईडी के द्वारा, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट को, कि पता चलता है जैसे वीवो कंपनी हो गई या बाकी को कई सारी कंपनीज अरे ने घपला कर दिया, ने पैसे को घपला कर दिया, इस तरीके से हमें मालूम पड़ रही होती है। And income tax authorities under suspicion of a range of financial crimes, क्योंकि उन्होंने बहुत से टैक्स चुराए हैं, टैक्स बचा रखे हैं, तो इस चक्कर में इनके ऊपर रेड भी पड़ी है। At a time when bilateral trust is already in such deficit, अब हम उस वक्त की बात करें जब बायलैटरल ट्रेड तो सच में कम हो रहा है, comes China's decision to stop an important terror listing, उस वक्त चाइना ऐसी काम कर दे, इतनी इंपॉर्टेंट टेरर लिस्टिंग को रोक लगा दे, just two months after Beijing similarly stop the designation of Lashkar Taiba. और दो महीने पहले लश्कर तैयबा का डेप्यूटी चीफ था अब्दुल रहमान मक्की, इसको इसको भी रोक लगा दी थी। ये सब इसके दोस्त हैं, ऐसा लगता है बच्चे नहीं होते, ये सब इसके बच्चे हैं, दोस्त हैं कि हाँ ठीक है हम तो अपने पास रखेंगे, ये ये भी कोई ये तो बहुत अच्छा आदमी है, ये तो टेररिस्ट है ही नहीं, इसकी नजर में कोई टेररिस्ट ही नहीं है, ये दिक्कत ये है बस, है ना। हमला करवाया जाए चाइना के ऊपर तब जाके चाइना को पता चलेगी बस। अभी देखो पाकिस्तान को भी बढ़िया सपोर्ट करते हुए इसने। To take such measures on an issue that it knows India has always been extremely serious about. कुछ ऐसे मेजर्स जिसको लेकर इंडिया हमेशा सीरियस रहा है, given the number of major attacks, जो मेजर अटैक्स हुए परपिट्रेटेड किसके द्वारा करवाए गए ऑन इंडियंस बाय लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, इन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, राइट फ्रॉम 1990s, 1990s से लेकर हो रहे हैं, is insensitive at the least but part of an unfortunate pattern by China. But ये अनफॉर्चुनेट पैटर्न जो है चाइना का देखने को मिलता है, which has held up several such listing in the past, जिसकी वजह से इस तरीके की जो लिस्टिंग है कई बार ऐसी मतलब लिस्टिंग हमें देखने को मिली है कि कई बार ऐसा हो चुका है, चाइना ने मना कर दिया। Asghar is wanted for his role. Asghar को क्यों चाहिए? क्योंकि उसका रोल है इन फ्रीइंग हिज ब्रदर, उसने अपने भाई को छुड़ाया था मसूद अजहर को, in the most dastardly way, तरीके तरीके से। वो क्या है? By organising the hijack of Indian Airlines flight IC 814, इसको उसने हाईजैक किया, and holding nearly 200 civilian hostage, 200 civilian hostage को रोक मतलब रोक होल्ड कर लिया ऑन द कांधार टारमक में, एंड अदर अटैक्स करवाए हैं। He is now reportedly in Pakistan prison. अभी इसे पता चलता है कि पाकिस्तान की जेल में है। पाकिस्तान की जेल में क्यों है? क्या पाकिस्तान ने अच्छा काम किया? पाकिस्तान को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से निकलना है बाहर। एफएटीएफ ने पॉइंट दिए 29 पॉइंट से, इनके इन पर काम करना है, पहले 27 थे कि भैया इन पे काम करो, जितने भी टेररिस्ट हैं आपके यहाँ पर जिन्होंने अपराध किए सब जेल में डालो, सब उन्होंने जेल में डाल दिए। लेकिन जेल में मस्त चल रही है लाइफ, कोई प्रॉब्लम कोई समस्या थोड़ी है।
ये है convicted on terror related charges, terror related charges में कन्विक्ट किया है, is on both US and India's domestic most wanted terrorist, और ये यूएस और इंडिया दोनों की मोस्ट वांटेड टेररिस्ट लिस्ट में है। इट इज इंपॉर्टेंट, एक चीज आवश्यक है, however for India to preserve with attempts to designate both Makki and Azhar. तो कहने का मतलब है मक्की और असगर दोनों को ही लगातार लगे रहनी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए कि टेररिस्ट की लिस्ट में इनको लाने के लिए, as well as other terrorist को भी responsible for attacks on Indians without losing faith in the process. Process में फेथ नहीं खोना चाहिए। वन ऑप्शन इज, एक ऑप्शन क्या है, is to keep the international pressure up, कि इंटरनेशनल प्रेशर लगातार बनाए रखें, and garner more co sponsors for the listing, और लिस्टिंग के लिए ज्यादा से ज्यादा को स्पॉन्सर्स को भी ऐड करें। को स्पॉन्सर्स मतलब और भी कंट्रीज इसमें ऐड हो जाएं, विच वाज रिपोर्टेडली अप्रूव, जिसको अप्रूव किया गया था बाय 14 ऑफ 15 यूएनएससी मेंबर्स के द्वारा। Another would be to work on changing 1267 committee procedure so that they don't allow one country to hold back, ताकि एक प्रोसीजर भी ऐसा बनाना चाहिए कि ऐसा ना हो कि जहां सारी की सारी कंट्री जो है वो तो अग्री करते हैं, लेकिन एक कंट्री आ जाए चाइना कहते वीटो, वीटो पावर है हमारे पास, और उस चक्कर में सारी की सारी चीजें कैंसिल हो जाए। ये प्रोसीजर भी हटाने की जरूरत है। Such important terror listing without due cause, वो भी बिना किसी कारण के। A third may even be to open dialogues. तीसरा क्या जरूरत है कि बातचीत होती रहनी चाहिए with both China and Pakistan के साथ, bilaterally on the issue, leveraging Pakistan's need to be removed from the FATF grey list later this year as well as China's interest in the Pakistan economic recovery. ये भी देख रहे हैं हम लोग, पाकिस्तान की इकोनॉमिक रिकवरी में चाइना बड़ी हेल्प भी कर रहा है। To ensure the listings are accomplished, ये सब कुछ क्यों करने की जरूरत है, ताकि जो लिस्टिंग है वो अकम्प्लिश हो पाए, उसको हम अचीव कर पाए। Eventually if the goal behind the UNSC listing is to ensure, आखिरकार क्या होगा कि जो गोल है यूएनएससी की लिस्टिंग का वो ये to ensure that perpetrators of terrorist acts, terrorist acts के जो अपराधी हैं आर हेल्ड अकाउंटेबल, उन्हें अकाउंटेबल किया जाए। And emphasis must be on working through all the avenues, और कोशिश ये होनी चाहिए कि सारे के सारे उन रास्तों को अपनाया जाए जो रास्ते अपनाए जा सकते हैं। This is about the article. क्या आप सबको समझ में आया? मुझे बता दें एक बार सभी लोग कि yes sir we got it, हमें समझ में आया आर्टिकल क्या कह रहा है। कुछ सालों बाद पाकिस्तान को चाइना जब्त कर लेगा। हाँ यही है दिक्कत, कुछ सालों बाद पाकिस्तान को चाइना जब्त कर लेगा, फिर पाकिस्तान हर वो काम करेगा जो चाइना कहता है। चाइना से तो वैसे भी नहीं बनती इंडिया की, इंडिया की उससे किसी की नहीं बनती, तो वो प्रॉब्लमेटिक हो जाएंगी सिचुएशन। उस प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन को बचाने की, रोकने की जरूरत है बहुत ज्यादा। समझ रहे हैं मेरी बात आप सभी लोग, है ना? ये आप सबको समझ में आ गया। चलिए अगले आर्टिकल पर बढ़ते हैं। सबको समझ में आ गया? एक बार मुझे बोलते हैं यस सर समझ में आ गया। एक बार लाइक बटन में प्रेस करके बता दो यार कि जी सर वी गॉट इट, हमें समझ में आ गया, है ना? आओ जरा पढ़ते हैं। चलो एक बढ़िया बात बताता हूं, ये रही बढ़िया बात, moving policy from population control.
बताओ आपकी कॉलोनी में ज्यादा ज्यादा पॉपुलेशन हो गई क्या? मुझे बताओ, आपकी कॉलोनी में पिछले 10 सालों में हुई है क्या ऐसा है? आपकी गली मोहल्लों में आप जा रहे हैं तो आसपास के सड़कों में वाहन ज्यादा दिख रहे हो, मार्केट में भीड़ ज्यादा बढ़ गई हो, देखी क्या? मेरे को बता देना। इंडियाज फोकस नहीं देखी तो मैं बताता हूं, बढ़िया बात। India's focus should be on investment in human capital. India का फोकस कहां पर होना चाहिए कि इन्वेस्टमेंट हो ह्यूमन कैपिटल पर, ऑन ओल्डर अडल्ट्स पर living with dignity and on healthy population ageing पर। देखो the United Nations World Population Prospects 2022 के अकॉर्डिंग फोरकास्ट करते हैं कि India becoming the most populous country by 2023। India सबसे ज्यादा पॉपुलस कंट्री बन जाएगी 2023 में। चल रहा है 2022, एक साल कह रहे हैं और रुक जाओ, कुछ बच्चे और पैदा हो जाएंगे, आवाज सबसे आगे निकल जाएगा इंडिया, सरपासिंग चाइना। चलो चाइना से आगे निकल गए, ताली बजा लेंगे। विद 140 करोड़ पॉपुलेशन हो जाएगी। This is 4 times the population India had at the time of independence in 1947. That means तब 34 करोड़ पॉपुलेशन थी and now it is 140 crore population. It means last 75 years में हमारी पॉपुलेशन 4 गुना बढ़ गई। पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ गई। पॉपुलेशन को लेकर कोई ऐसा पॉलिसी, कोई स्टेप खास नहीं लिया गया। हाँ, अवेयरनेस फैलाई गई, बट अवेयरनेस भी कोई खास तरीके से नहीं फैली। बहुत जरूरी है अवेयरनेस के साथ में कुछ पॉलिसी बनानी, क्योंकि पॉलिसी जब तक नहीं बनाई जाएगी तब तक ये पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी। और पॉपुलेशन के बढ़ने का मतलब, देखो आज पॉलिसी बनाई जाएगी, आगे आने वाले 50 साल बाद इसका इंपैक्ट आएगा, जब आप सभी लोग बूढ़े हो चुके होंगे, है ना, कुछ लोग निकल चुके होंगे, <laughs> उसके बाद उसका इंपैक्ट आएगा। ये बात सच है, लेकिन स्टेप तो आज ही लेना पड़ेगा। आप में सभी लोग जो ऑफिसर बनने जा रहे होंगे, आप सभी लोग जो ऑफिसर बनेंगे, आपके हाथ में बहुत सी चीजें होंगी, आप सोचेंगे, आप पॉलिसीज बनाएंगे, आप बहुत सारे काम करेंगे, है ना। तो वो सब काम बहुत जरूरी है ताकि आगे आने वाली जनरेशन के लिए कुछ अच्छा हो पाए। ये है यहां पर, है ना। अब आगे का आर्टिकल नहीं पढ़ा रहा हूं, अब आप खुद ही पढ़ लेना, मौज लेते रहो, आर्टिकल पढ़ते रहो, सब दिया हुआ है, कितने बच्चे कहां कहां कैसे कैसे पैदा हो रहे हैं, देखते जाओ, पढ़ते जाना। नेक्स्ट आर्टिकल आता है यहां पर, ये वाला पढ़ते हैं, नेवर एंडिंग फाइट। एक फाइट जो कभी भी खत्म नहीं होती वो है फ्री स्पीच। कि यार हमें तो फ्री स्पीच है। एग्जाम्पल देता हूं दोस्तों, आज के समय में कोई भी मूवी आए, कोई भी मूवी आए, अगर वो मूवी ऐसी मूवी है कि वो मूवी आई और उस मूवी में कोई भी कंट्रोवर्सी नहीं हुई, लोगों ने उसे पसंद किया, लोगों ने उसकी तारीफ करी, वो बहुत अच्छी मूवी है, फिर वो सुपर हिट है, उस मूवी से अच्छी कोई मूवी नहीं है ना। अब ऐसी मूवीज की जब हम बात करते हैं तो गिनी चुनी मूवी आपके दिमाग में आती है। एग्जाम्पल के तौर पे नाम आप लोग ले दो, कौन कौन सी मूवी आती है। एक तो केजीएफ आएगी आपके दिमाग में, ठीक है, बाहुबली टाइप की मूवी आएगी आपके दिमाग में, ठीक है, जहां पर लोगों का प्यार बहुत ज्यादा मिला पूरे देश में, है ना। उसके बाद आरआरआर मूवी आई, जैसे पुष्पा मूवी आई, इस तरीके की मूवी जिसमें ज्यादा प्यार मिला।
अब रक्षाबंधन पर मूवी रिलीज हो रही थी अक्षय कुमार की, boycott Rakshabandhan, boycott boycott boycott, ये ट्रेंड होने लग गया। लाल सिंह चड्ढा मूवी जो थी उसको लेकर दुनिया भर का बॉयकॉट। अब आप समझ लो कोई भी मूवी बनती है तो उसमें क्या है, बहुत सारी चीजें ध्यान रखनी पड़ती हैं। अगर आज से अगर आप 10 साल पुराने पहुँच जाएँ, मूवीज बनती थी, मूवीज में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते थे, कुछ भी तरीके कुछ भी विजुअल दिखा रहे होते थे, कोई खास फर्क नहीं पड़ता था। बट आज चीजें बहुत बदल गई हैं। क्या इस बात को, इस अंतर को आप समझ पाते हैं, मुझे बताएँ एक बार, सब लोग मुझे जरूर जरूर बताएँ। अब क्या हुआ है, free speech is constantly under threat from religious and caste groups. एक मूवी आई थी यार, ये मूवी मैंने देखी नहीं है, जरा आप लोग बताना आप लोगों ने देखी है कि नहीं। मैंने नाम तो सुना था बट ये देखी नहीं। मूवी का नाम है जय भीम। जय भीम ये मूवी आई थी जय भीम, कितने लोगों ने देखी जरा मुझे बताना, क्योंकि कई बार क्या होगा, आप में से बहुत से लोग होंगे जिन्होंने मूवी देखी, मूवी को मूवी की तरह लिया, उसे एंजॉय किया, एंटरटेनमेंट था बढ़िया, आपने खूब एंटरटेन हुए और बढ़िया मूवी बंद, आप भी बंद, ठीक है, आप अपने काम धंधे पे लग गए, खत्म हो गई बात। जय भीम जैसे मैंने देखी नहीं है, लेकिन आप में से बहुत से लोगों ने देखी होगी। जय भीम मूवी में क्या आपको सच में कितने लोगों को लगे कुछ ऐसा खराब दिखाया गया, किसी के अगेंस्ट दिखाया गया, क्योंकि ऐसा करके काफी कुछ इसमें दिया हुआ, अब वो दिखाया गया तो मैं भी देखूँगा जय भीम, तो मेरे को पता चलेगा किस चीज को लेकर ज्यादा यहाँ परेशानी हो रही है। ये मूवी कैसी है आप जरा मुझे बताइएगा, क्योंकि नाम जो जिस हिसाब से मैंने सुना था, मतलब मुझे पता नहीं था, जब तक मैंने सुना था, मैंने ये सुना था ये मूवी काफी अच्छी बनाई गई है, ठीक है, काफी अच्छा मैंने इसके बारे में पॉजिटिव सुना था। तो अब मुझे पता चला कि हुआ क्या। In quashing a criminal case, criminal case लगाया हुआ था, उसको क्वैश किया गया है अगेंस्ट एक्टर सूर्या और डायरेक्टर टीजे, टीजे गनानोवेल, इनके, इनके ऊपर लगाया गया था। The Madras high court has spared them, उनको छोड़ दिया है मद्रास हाई कोर्ट ने। The ordeal of facing vexatious proceedings, जो खराब ये प्रोसीडिंग्स हो रखी थी, फॉर एलिजिबली इंसल्टिंग, जानबूझकर इंसल्ट किया जा रहा है, ये आरोप लगा था इस section of society in the acclaimed film जिसका नेम है जय भीम। जो एफ आई आर थी, साइटेड एफ आई आर में 295 सेक्शन ए था of the IPC, a provision that makes it a, that, that makes it a crime to commit, जिसमें ये एक प्रोविजन है जो कि क्या कहता है कि आपने क्या क्राइम किया है कि डेलिबरेट एंड मॉलिशियस एक्ट, जानबूझकर कोई ऐसा एक्ट काम किया हो, intended to outrage religious feelings, जिससे कि रिलीजियस फीलिंग्स जो है वो क्या हो, भड़क जाए। जरा मैं देख लूँ यहां पर रिलीजियस फीलिंग्स को लेकर आप लोगों का क्या कहना है।
देख रहा हूं मैं आपके कमेंट मैंने देख लिए दोस्तों, मतलब यहां पर ऐसा कोई खास आपकी तरफ से कोई बताया नहीं आपने किसी ने कि कुछ इसमें नेगेटिव है, कुछ खराब है। ठीक है, चलो देखो सबका अपना है ऐसा, बट बोला गया है कि देखो लोगों का, लोगों को सबका लोगों का सोचना अलग अलग है, तो जिसको लगा होगा उसने बोला होगा, ऐसा है। तो उसके बाद एफआईआर क्या हो ही जाती किसी की। अब ऐसे आजकल चल भी रहा है ना बहुत, कोई भी मूवी आए कुछ ना कुछ, बिना कुछ करे मूवी आ गई तो मजा ही नहीं आता, कुछ तो होता रहा है उसमें, ठीक है। So on the basis of a complaint, उस कंप्लेंट के बेसिस पर the film insulted the Vanniyar community, उसमें यह बताया गया है कि जो वेनियर कम्युनिटी है उसको इंसल्ट किया गया है, ऐसा दिखाया गया है मूवी में, है ना। तो a magistrate had forwarded the complaint, magistrate ने इस कंप्लेंट को फॉरवर्ड किया था to the police for the registration of a first information report, एक एफआईआर को रजिस्टर करने के लिए, बाय कंक्लूडिंग, जिसमें ये कंक्लूड करते हुए कहा गया that it disclosed a cognizable offence, कि एक कॉग्नाइजेबल ऑफेंस को दिखाता है कि जानबूझकर ऐसा किया गया, एक बार इसको रजिस्टर करो। The High Court has rightly concluded, High Court ने सीधे तौर पर कंक्लूड कर दिया that the magistrate had acted mechanically, कि मजिस्ट्रेट ने सोच समझ के मैकेनिकली एक्ट किया है, as the order did not even mention, क्योंकि ऑर्डर में ये मेंशन नहीं था कि what offence was made out in the complaint, कि कंप्लेंट में क्या ऑफेंस किया गया। In this case it is quite strange, तो ये तो थोड़ी विचित्र वाली बात है, इसमें पता ही नहीं है कि ऑफेंस क्या किया गया। दैट अ परसीव्ड इंसल्ट, की ऐसा महसूस हुआ है कि इंसल्ट हुई है to a caste was seen as outraging, कि वो एक आउटरेजिंग रिलीजियस फीलिंग्स की तरह। देखो बहुत जरूरी है हालांकि किसी की भी फीलिंग्स हर्ट ना हो, इसको ध्यान रखना है ना, ये तो बहुत ज्यादा जरूरी होता ही है डेफिनेटली। लेकिन आप ये बात सोचिए, <coughs> जब मूवी पर्दे पर आती है तो उससे पहले एक व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है सेंसर बोर्ड। ये जो सेंसर बोर्ड बैठा होता है, सेंसर बोर्ड करता क्या है? सेंसर बोर्ड भी तो पास करता होगा। कोई ऐसा नियम लॉ ले आइए कि आप पहले उसको देखें अच्छे से कि भैया इससे ये नहीं दिक्कत होगी, ये दिक्कत नहीं होगी, ये दिक्कत नहीं होगी, उसके बाद ही पास करो। कि पहले आप मूवी पास कर देते हो, फिर देखते हो कि नहीं लोगों को इस चीज को हर्ट हो सकता है, ये चीज खराब इंपैक्ट डाल सकती है, फिर आप केस डालते हो, फिर आप ना नो नो सब करते हो। आपको क्या लगता है ऐसी कंडीशन में क्या किया जाना चाहिए? इससे देखो नुकसान क्या क्या होता है। पहला, जब ये एक, एक हेटरेड की फीलिंग समाज में फैल जाती है, जिसके भी खिलाफ अगर कुछ मूवी में दिखाए गए, जिसको भी लगा, नंबर वन। नंबर टू क्या होता है कि इससे कोर्ट का समय वेस्ट होता है, पुलिस का समय वेस्ट, ये सब समय ही तो वेस्ट हो रहा है। वो ये जो जितना समय यहां लगाया गया कुछ और, और भी दुनिया भर के केसेस अपने देश में पेंडेंसी में है, उन पर लगा सकते थे। तो ऐसा क्या किया जाना चाहिए आप मुझे बताइएगा। क्या कोई हमें ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए कि पहले से ही मिड में ही लगे हो कि भैया पहली चेकलिस्ट स्क्रीनिंग हो जाए, उसके बाद ही मूवी पर्दे पर आएगी, है ना।
It indicates the perfunctory manner in which caste and religion can be conflated, जिसमें कास्ट और रिलीजन कॉन्फ्लेट हो सकते हैं, भड़क सकते हैं with one another by those claiming to be hurt or insulted by others. उन लोग के द्वारा कि जिन्होंने कहा कि हमें हर्ट हुआ और उनके बीच में और उनके बीच में जिन्होंने हर्ट किया। असल में वो मूवी है और इसका इंपैक्ट कहां आता है? रियल लाइफ में। मतलब उनका कोई लेना देना नहीं है, वो तो अपना मस्त अपनी लाइफ जी रहे, सुबह शाम काम करते हैं, बढ़िया अपनी जिंदगी जी रहे हैं, लेकिन दिखा जाएगी कि ये खराब होगा, तो एक दूसरे में ये भावना हो जाती है खराब, ये नहीं होनी चाहिए। The court has noted, court ने नोट किया है that except for a contention, except for a contention that the film was made in a manner that is likely to incite violence, कि फिल्म इस तरीके की है जिससे कि वायलेंस क्रिएट हो सकता है, हॉस्टिलिटी हो सकती है towards a particular community, there was no specific instance stated in the FIR। तो कहते हैं इस एफआईआर में ऐसा कोई हालांकि इंस्टेंस स्टेट नहीं किया गया, बोला नहीं किया है, ठीक है। The casual uh, resort to criminal prosecution for perceived insults to religion and any other social segment has become an unfortunate feature. ये खराब तरीका है of contemporary life का। Some years ago, कुछ वर्षों पहले, the Supreme Court had to intervene to quash a criminal complaint. एक क्रिमिनल कंप्लेंट और हुई थी महेंद्र सिंह धोनी के खिलाफ। आप में से कई सारे लोग इस चीज को जानते होंगे। एक ये और हुई थी, क्यों हुई थी? फॉर बीइंग फीचर्ड, क्योंकि इनको यूज किया गया था in the likeness of a deity, एक भगवान की तरह, देवता की तरह दिखाया गया था on the cover of a magazine, एक मैगजीन के कवर में। अब जैसे एक्टर होते हैं, एक्ट्रेस होते हैं, उनको कई बार इस तरीके से दिखा दिया जाता है कि एक मैगजीन में उनको किसी देवता का रूप दे दिया गया, किसी देवी का रूप दे दिया गया और उसके बाद कोई चीज बताई गई, तो इस तरीके से दे दिया गया था, लेकिन वो मजाकिया तरीके से दिया गया था। तो एक केस हुआ था, हाँ, महेंद्र सिंह धोनी के खिलाफ, हालांकि वो केस फिर वो भी हटाया था सुप्रीम कोर्ट ने। तो ऐसी बहुत सी चीजें हैं, जब ये हो रही होती हैं तो उससे पहले कोई एक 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 परत होनी चाहिए कि उसके पहले वो चेक होगी, स्क्रीनिंग होगी, उसके बाद ये पब्लिक डोमेन में जाएगी। पॉइंट समझ में आया? सर एक बात सेंसर बोर्ड को बोलो कि सुधर जाए। अरे मैं क्या बोलूं सुधर जाए, सेंसर बोर्ड में जो जाते हैं वो आप जैसे हम जैसे लोग ही होते हैं जो रिक्रूट होते हैं जाते हैं, कोई और नहीं होता है, पहली बात तो ये, ठीक है। बट हाँ, हम और आप जो काम कर सकते हैं वो ये कि हम और आप सजेशन दे सकते हैं कि हमें कुछ पॉलिसीज और ऐसी बनानी चाहिए, है ना, जिससे कि चीजें क्या है स्क्रीनिंग हो पाए, पर्दे पे आने से पहले ही पहले उसको निजात कर दिया जाए, ताकि बाद में ये चीजें ना हो कि लोगों को परेशानी हो रही है, सच में लोगों की फीलिंग्स जब हर्ट होती हैं तो इसमें असल में सच में सोसाइटी में नुकसान होता है, वो नुकसान नहीं होना चाहिए। I understand, वो नुकसान नहीं होना चाहिए। जब आप लोग ऑफिसर्स बन जाएंगे तो आप लोगों के हाथ में ऐसी बहुत सी पावर होंगी जब आप पॉलिसीज बनाएंगे, तो उस पर आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। जब आपके हाथ में पावर होगी दोस्तों तब आप जरूर ऐसे अच्छे काम करिएगा।
Section 295A has been interpreted by a constitution in 1957 to the effect, इसका मतलब ये होता है it only punishes the aggravated form of insult to religion. ये तभी पनिश करता है जब बहुत ज्यादा ही किसी ने आ, खराब तरीके से हो जाए, यूज किया हो, इंसल्ट की गई किसी रिलीजन की। When something is done, जब कोई चीज हो with a deliberate and malicious intention के साथ, वो इस वजह से की गई हो ताकि लोगों को, लोग भड़क जाए, अगर ऐसा कुछ किया गया है to outrage the religious feelings of a class, तभी इसके तहत क्या होती है, पनिशमेंट मिलता है। However, in practice, groups and individuals use some, ima- some imagined slight to themselves as a pretext to infringe the right of freedom of speech and expression by objecting to films. कई बार लोगों के पास अब लेकिन अधिकार होता है, तो right to speech, right to freedom है, तो उसके लिए वो क्या करते हैं, फिल्म्स को ऑब्जेक्ट करते हैं, कि प्लेज होते हैं उनको ऑब्जेक्ट करते हैं, पब्लिक परफॉर्मेंसेस को ऑब्जेक्ट करते हैं, ऐसी वो चीजें जो उनको एक तरीके से लगता है कि उनके खिलाफ हो रही हैं। In many cases the police tend to give greater credence to such complaints. कई बार इस तरीके की कंप्लेंट्स में पुलिस ज्यादा भरोसा कर लेती है then they deserve, जितना करना नहीं चाहिए, and cite the possibility of a disruption of law and order to clamp down on screening और performance rather than the protect free speech. तो फ्री स्पीच को प्रोटेक्ट करने के अलावा काम इस पर होने लगता है, लाओ मूवी बैन कर दे रहे हैं, लाओ प्ले बैन कर दे रहे हैं, लाओ इसे बैन कर दे रहे हैं, इसे बैन कर दे रहे हैं, ऐसे करके। Constitutional courts do intervene time and again, वो बार-बार इंटरवीन करती हैं to protect freedom of expression, but often such relief comes after a delay. इस तरीके की रिलीफ तब आते हैं जब थोड़ा डिले हो जाता है। Books have been pulped and performances and lectures have been cancelled based on threats and complaints more often than needed. These developments can only mean, in developments का मतलब सिर्फ यही है that the fight for free speech has to be fought anew from time to time. Free speech को लेकर जो फाइट है वो समय समय पर क्या होती है, बदलती रहती है, नई आती रहती है। ये इसको लेकर डिस्कशन है। मुझे बताइए क्या पॉइंट समझ में आ गया सभी को? ये है आपका आर्टिकल नंबर 2। बढ़िया शानदार तरीके से दोस्तों हमने इसको ही पढ़ा अच्छे से। मुझे सब लोग बता दें बढ़िया समझ में आ गया फर्स्ट क्लास की नहीं। ये था हमारा आर्टिकल नंबर 2। नाउ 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 आपको क्या करना है, अब आपको करना है एक काम, लाइक बटन पे पहले प्रेस करके मुझे बताना है कि जी सर हमें समझ में आ गया, नंबर 1। नंबर 2 दोस्तों 15 अगस्त से आप लोगों की दोस्तों क्लासेस हैं, है ना। ये क्लासेस डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा हुआ है, Unacademy फ्री स्पेशल क्लासेस है। 15 अगस्त से 3:30 बजे डेली होंगी, ibps po clerk, है ना, इसको टारगेट करते हुए आप जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा हुआ है, सारी की सारी क्लासेस को एनरोल कर लीजिए, फिर कोई रह ना जाए कि हम रह गए, टाइम नहीं मिला, टाइम में नोटिफिकेशन नहीं आया, और ये कोई बहाने नहीं, ठीक है। मुझे एक बार यस करके बोले जी सर बिल्कुल करेंगे, ये काम आप अभी करिए। इसके अलावा दोस्तों आप में से सभी लोग अगर आप UPSC की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो UPSC का सब्सक्रिप्शन लेकर आप इन सभी टीचर से पढ़ सकते हैं, बढ़िया शानदार टीचर से सब पढ़ाते हैं, इंडिया के बेस्ट टीचर्स हैं। और सेम एज बैंक की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो बैंक के लिए तो आप सबको जानते हैं, आपके प्यारे अरुण सर हैं, पुनीत सर हैं, अभिजीत सर है, मैं हूं, हम सब लोग बढ़िया तरीके से पढ़ा रहे हैं, सबसे आप पढ़िए। क्या करोगे आप, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, मेरा नाम ढूंढो Vishal Parihar, मैं मिल जाऊंगा, मुझे फॉलो करके मेरी प्लस क्लास में आना।
क्यों आएंगे मैं आपको बताता हूं। 15 तारीख से यानी परसों से ही 15 अगस्त से दोपहर 2 बजे 2 पीएम पर आपकी मेंस की क्लास स्टार्ट हो रही है, है ना, RRB clerk mains, RRB PO mains के लिए। दूसरी बात, दोपहर 12 बजे 12 पीएम पर क्लास चल रही है। ये क्लास है आपकी सभी के सभी आ, जो टारगेटेड एग्जाम है ibps po और क्लर्क का। इस ibps po clerk एग्जाम को टारगेट करते हुए आपको एक फाउंडेशन क्लास चाहिए, वो भी है, सब कुछ आपको इसमें मिलता रहेगा। इस कोड का इस्तेमाल करना दोस्तों AVP10, जब आप discount लोगे तो इसमें 10% discount आएगा। मैं आपको रिकमेंड करूंगा 12 महीने का सब्सक्रिप्शन प्लान, एक प्लस है और एक आइकॉनिक है। मैं आपको आइकॉनिक रिकमेंड करूंगा वो इस वजह से क्योंकि आइकॉनिक में क्या होता है, आपको बुक्स भी सारी की सारी मिलती है Unacademy की तरफ से, बढ़िया फर्स्ट क्लास तरीके से आप उन्हें पढ़िए, अच्छे से सीखिए, ठीक है। कोई दिक्कत कोई समस्या आएगी मुझे आप जरूर बताइएगा। बाकी सेशनों करते हैं दोस्तों हम लोग खत्म, और आप सभी से मिलेंगे अब हम लोग नेक्स्ट सेशन में। कल संडे है, संडे को यूट्यूब वाली क्लास नहीं होगी, मंडे को मिलेंगे और मंडे को हम सीधा मिलेंगे वहीं स्टूडियो से, बढ़िया तरीके से जम के पढ़ाई करेंगे, ठीक है। I wish you all the best दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।